यदि इस आर्टिकिल में यदि आपने डाला होता OBC की बात तो आप जब करिए बहुत अच्छा इतने परसों से आपको नहीं दिखाई दिया उसी तरह से 1947 से लेकर उन जास तक ये पूरा सम्विधान सभा चलता रहा परसों से यही भाजन सुन रहे हैं सर इस Constituent Assembly से लेकर 1912 से लेकर आज तक चुना हुआ कभी किसी ने राज्यसभा में Reservation की बात नहीं किई विधान परिशद में बात नहीं किई आज भी राज्यसभा में सिरूल कास और सिरूल ट्राइब को रिजर्वेशन नहीं है। आप कौन सी नहीं बात के वर पॉलिटिकल एंगल के लिए आते हैं। आपने जब नहीं किया। जब तक आज तक भारत के समविधान में ये कहा गया कि राजिसवा में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा। बिदान परश्द में कोई रिजर्वेशन नहीं होगा। اور जब मानुए प्रदान मंतरी जी और भरतियजंता पाट्टी इस बिल को लाती है तो आप कहते हैं राजी सभा में रिजर्वेशन नहीं है। आप अंचायत में कहिए कि कोई OBC को रिजर्वेशन नहीं होगा। चाहे मिनसफल कॉर्परेशन में कोई बीची को रिजर्विशन नहीं होगा और आर्टिकिल एक टू है सर जो एडजस्मेंट आफ इस सेंसस की बात कर रही है और सीट बढ़ाने की बात सब पढ़ लीजेगा इस आर्टिकल को इसमें कहा गया है कि 2026 तक सभी चीजों को हमने फ कि महिलाओं को रिजर्वेशन नहीं दे और जिस तरह से आप केवल राजनिती के माध्यम से इस महिला रिजर्वेशन को लॉलीपाप बनाते रहे घुमाते रहे वही भारती जनता पार्टी करे हमारे प्रधान मंत्री जी हैं जो कहते हैं कि जिसकी मैं सुर्वात करता हूं उसका अंत भी करता हूं यदि यह महिला रिजर्वेशन यहां आया है तो महिलाओं को अधिकार मिलेगा मिलकर रहेगा दुनिया की कोई ताकत इसको नहीं रोख सकती है लेकिन इनके यहां क्या दिक्कत है सर इनके यहां सबसे बड़ी दिक्कत है और अभी जितने स्पीकर बोलने वाले हैं सर वह स्पीकर दो हजार चब्विस में यह आज आटिकल अर्टिकल एकिटीटू पढ़िए संभीधान को जो आए पढ़िए जो संभीधान में लिका हुआ है कि सेंसस होगा सेंसस के बाद डिलिमिटेशन होगा और डिलिमिटेशन के बाद जो है हम उसको लागू करेंगे और यह आर्टिकल एकिटीटू का रहा है कि यह एकिटीटू का रहा है कि सर सर पूरे पूरे देश धुनिया में कोरोना के कारण लोग मरे माने प्रधान मंत्री जी के कारण आज 140 करोड़ लोग बच गए इस पारलेमेंक्ट को चलाने में आप जैसे लोगों को क्या समझ्या उभी सर लोग सभा राजज सभा लोभी सभी जिगा सांसक बैठ कर कानून पास करते रहे भाई मरता था तो भाई का लास जलाने के लिए कोई नहीं जाता था पिता मरते थे तो पिता का लास जलाने के लिए बेटा नहीं जाता था उस कोरोना से बचकर हम आये हैं दो साल के बाद आपका तो आपने क्यों नहीं कराया आपने क्यों नहीं कराया कितने लोग थे जो रोड पर गुम रहे थे कितने लोग थे जो खाना खिला रहे थे सारे जगा के ट्रेन बंद थे सारे जगा की स्थितियां बंद थी भागलपूर पूरा जो है भारत जो है किस तरह के विरकट पर स्थिति में था सर माने प्रधान मंत्री जी 2020 और 21 के माहल के बाद करोना के बाद कैसे सेंसस लागू हो सकता था कैसे सेंसस हो सकता था और मानि ग्रीमंत्री जी बैटे हैं हमेशा करते हैं कि मैं कोई गैर संबैधानिक काम नहीं करूँगा कोई असंबैधानिक काम नहीं करूँगा यदि सेंसस होना है तो उसका भी डेड गोसित होगा, सेंसस होगा, डिलिमिटेशन होगा, और महिलाओं को रिजर्बेशन में लगा, यही तो इस बिल में है, 334 से, जिसके बारे में की मानी कानून मंत्री जी कह रहते हैं सर, लेकिन क्या समस्या है, कि ये अपने जो 26 पार्टियाँ का एक जो घमंडिया गठबंदन मनाया है सर, इंडी एलाइंस, इंडी एलाइंस, उसके सारे नेताओं का मैं हासन पढ़ रहा था, आज सोनियाजी जब बोल रही थी, तो मुझे लग रहा था कि वो राजनीती से उपर उठकर बोलेंगे, क्योंकि वो अपोजिशन की आवाज थी, मैं उन्दा सम्मान करता हूँ सर, इस महिला रिजर्वेशन के लिए, जिन महिलाओं ने पार्लेमेंट के अंदर और पार्लेमेंट के बाहर, सबसे ज़्यादा वो आवाज उठाई, वो बेंगॉल की गीता मुखर जी थी, और भारतिय जन्ता पार्टी की सुस्मा सुराज थी, ये दोनों यदी नहीं रहती, तो आज ये दिन भी देखने को नहीं मिलता, 33 परसेंट यदी रिजर्वेशन, लोकसभा और बिधान सभा में यदी लागू होने वाला है, और मानिये प्रधान मंत्री जी लेकर आए हैं इन दो महिलाओं का, लेकिन सोनिया जी ने अपने पूरे भासन में ना गीता मुखर जी का जिक्र किया, ना सुस्मा सुराज का जिक्र किया, यह किस तरह की राजनीती है, अपना क्रेडिट लेना जाती है कि हमारा बिल है, यह बिल आपका नहीं है, आप जो बिल लेकर आए वो गलत बिल है, और यदि इसके लिए किसी ने अंधोलन किया, तो वो गीता मुखर जी है, वो सुस्मा सुराज है, आपने यह नहीं बोलकर इस महिला बिल में भी राजनीती करने की कोशिश की, और आज का पूरा क्रेडिट, जो जीता वो सिकंदर, जो गॉल मारता है, या आँग बंगाल के लोग बेटे वूए है, जो गॉल मारता है, उसी के नाम से गॉल माना जाता है, महन sagen प्रदानमंतरी जी गोल मानने को तयार है, ये भारती जंटा PARTY का भिल है और ये मानी प्रणालमिंद्रीजी का भिल है आपको ये माना पड़ेगा दूसरा सवाल है दूसरा सवाल है कि इनके जो अपोजिशन के लोग है सब जो 26 पार्टियों का इंडी गट्वद्दन मना है इसमें आप समझे इनके भावना कैसे हैं महिलाओं के बारे इ Users है इसी सदन के सदस्टते राजिसवा के छादस थे इनके पार्टी के बड़े नेता थे इंडि भाड थे वो कहते हैं कि परकटी महिलाएं डाईयों क्या महिलाओं के इसichele बाते होनी चीए दूसरी बात दूसरी बात जो है ये दूसरे नेता जो है 2011 में मैं अध्यक जी आपको दो कहानी बताना चाहता हूं और ये वर्सों से मेरे मन में था इस पारलेमेंट में दो बात संजोग से मैं 2009 में सांसाथ बन कर आया अनुराग ठाकुर जी से लेकर राजना जी सवों के साथ काम करने का मौका मिल असर 2011 और 2013 में दो भेंटर घटना हुई इसी विल में 2011 में जब 2010 में ये बिल पास हो गया राजसभा में और जब यहाँ 2011 में जिसकों कि ये लागू नहीं करना चाहते थे बिल लेकर आये और जब इन दोहर से इंट्रोड्यूस हो रहा था तो इनी के सहयों की दल के सांसदों को इसी कॉंग्रेस में इसी वेल में पीटा साथ दो बिल था एक नहीला रिजर्वेशन का 2011 में और 2013 में प्रमोशन इन रिजर्वेशन और प्रमोशन इन रिजर्वेशन में मैं जब बात करूँगा तो ये पूरे के पूरे बेंच खड़े हो जाएंगे सर यहीं वी नरायन सौमी बिल को पेज कर रहे थे, समाजबादी पार् बिल खीच लिया इस पार्लेमेंट में इसी लोग सभा में सर सबसे पहले बेल में यदि उसका कॉलर पकड़ने के लिए कोई आया तो यही मैडम स्वीमती सोनिया गादी जी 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 और नीरत सेकर वहाँ खड़े थे गुलाहिम सिंग यादा बाहर थे और मैं वहाँ से कूट क टेबुल पर आया और मैंने कहा कि आप यहां की तानासा नहीं है आप यहां की रानी नहीं है इस वेल में आप मार पिट नहीं कर सकती हैं और इनके जो इतने लेपिडेट से विलास मुतेवार से लेकर सबनों उसको पिटा यह दोरों घटनाएं जो है चाहे महिला सथ नहीं बसते। आपने तो सांसदों की ठीया करने के गोश्ज़ की और उसी दल के सास्थ उसी 26 दल के साथ यह आये हैं जिनका की मांग सिखता ही नहीं है की महिला को रिजर्वेशन मिले। चाहे वो राश्ठेजंता दल है चाहे वो समाजबादी पार्टी है चाहे इनके पॉलिटिकल पार्टी जो इनको सपोर्ट कर रही है सर और उनी के दबाव में ये कानून के विरोध में जाकर इस सम्विधान के विरोध में जाकर और उसके सारे उधारने के 96 से लेके आस तक क्यों नहीं लागू हुआ उसी के कारण ये कभी OBC रिजर्वेशन की बात करते है कोटा विदिन कोटा की बात करते हैं राज्य सभा में जो है उसको अधिकार देने की बात करते हैं विधान परिशद में क्यों नहीं रिजर्वेशन दिया उसकी बात करते हैं फिर वो बात करते हैं कि 2024 से क्यों नहीं लागू होगा इनको सब कुछ पता है ये देश में रहते हैं यदि बाबा साहब अमबेतकर या संविधान नहीं होता भारती जन्ता पार्टी नहीं होते उस दिल महीं कहा उस दिल भी मैंने कहा कि आप ने गाओं ने देखा है करीबी ने देखा है नहीं दे THITI आज यदि आपने कई एक कानुन ऐसे पास किया हैं जिसमें लोग महिलाओं को नौकरी देने के लिए तयार नहीं होते हैं। जंता पार्टी की देन है हम संविधान संबत काम करते हैं और मेरा सब उसे आगरह होगा कि दल पार्टी से उपर उठकर जो यह संविधान आटिकल 802, 484, 243D और 243D जिन आधार पर यह संविधान चलता है उसके आधार पर